Hello and love welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग होने वाली है थोड़ी सी हटके, क्योंकि आज की रीडिंग में आप ही की रिक्वेस्टेड एक रीडिंग मैंने कमेंट सेक्शन में पढ़ी थी, जिसका टॉपिक था कि मैम बताइए कि क्या उनके घर वाले हमारे रिश्ते के लिए मानेंगे। तो जितने भी लोग हैं जिनके रिश्ते में उनके घर वाले जो हैं, देखिए ये नहीं चाहते कि हम उनके घर वालों के बारे में बात करें। यही एक वजह है कि वो चाहते ही नहीं हैं आपको रीज़न बताना। यही एक वजह है, मुझे लगता है वो चाहते ही नहीं हैं इस बारे में बात करना। शुरू करते हैं आज की रीडिंग। हम भी बहुत ज़िद्दी हैं, जान के रहेंगे कि ये पर्सन क्या छुपा रहे हैं आपसे और क्या इनके घर वाले इनके इनके लिए आप दोनों के रिश्ते को लेकर मान जाएंगे। ओके, ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन ये ये खुद तो जॉइंट फैमिली में हो सकता है रहते हैं, लेकिन ये खुद जो है अपने पेरेंट्स के साथ रहते हैं, लेकिन इनके घर पे जो ज़्यादातर फैसले होते हैं वो जॉइंट फैमिली ही लेती है। कोई भी छोटे से छोटा जो फैसला है उसमें पूरी फैमिली का डिसीजन शामिल होता है, पूरी फैमिली का फैसला होता है। और कभी-कभी मुझे ऐसा लग रहा है इनकी फैमिली के अंदर बहुत ज़्यादा मनमुटाव भी हो जाता है दूसरे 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 अलग-अलग फैसलों की वजह से। ये पर्सन बहुत बार ऐसा लग रहा है कि अपनी ही गलतियों की वजह से इस पर्सन ने अपनी खुशियों को खो दिया है। ऐसा क्यों लग रहा है ये पर्सन बहुत ज़्यादा उदास है, अपनी फैमिली वालों को लेकर बिल्कुल भी खुश नहीं है। हो सकता है इनकी फैमिली ने इन पर बहुत सारे फैसले जो हैं वो ज़बरदस्ती थोपे हैं, क्योंकि वो चाहते नहीं थे कि आप दोनों कभी एक हों। ऐसा क्यों लग रहा है कि आप दोनों के बीच में हो सकता है कोई डिफरेंस हो, कुछ तो अलग हो, आप दोनों का बैकग्राउंड अलग हो सकता है, आप दोनों का आपके अंदर एज डिफरेंस हो सकता है, या फिर कुछ तो अलग हो सकता है। हो सक... मुझे ऐसा क्यों लग रहा है बहुत लोगों के लिए फिजिकली भी है कि उन्होंने किसी ने बोल दिया हो कि ये देखने में मुझे पसंद नहीं है, कुछ भी हो सकता है। I am just guessing. अगर ऐसा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। तो दिक्कत उनकी तरफ से आ रही है, लेकिन इस पर्सन ने कभी भी इसका ब्लेम नहीं लिया, इसकी जिम्मेदारी नहीं ली। ये कभी भी अपनी गलती नहीं मान सकते, ना ही ये मानना चाहते हैं, ना ही आपके सामने ये कभी कबूलेंगे कि जो भी हुआ वो मेरी तरफ से हुआ। इसीलिए मैं देख रही हूँ आप में से बहुत लोगों को बिना कुछ बताए ही एकदम से अपनी लाइफ से काट दिया गया, कट ऑफ कर दिया गया। कुछ इन्होंने कारण नहीं बताया अलग होने का, इन्होंने ज़रूरी समझा ही नहीं। इनको ऐसा लगा कि ठीक है, कोई बात नहीं, ऐसा होता है।
हर किसी का ब्रेकअप होता है, हमारा भी हो जाएगा। ये बहुत डरे हुए थे उस समय, इन्होंने इसलिए बताना ज़रूरी नहीं समझा, क्योंकि वो जानते थे कि एक बार अगर वो आपको बोल देंगे तो आप उन, आपके मन में भी बहुत सारे लाखों सवाल होंगे और आप उनसे सवाल पे सवाल पूछेंगे। तो इन्होंने हो सकता है मैसेज में आपको कुछ ऐसा बोल दिया हो कि आपको हिंट दे दी हो कि अब हम दोनों एक साथ नहीं रह सकते। कॉल पे तो बहुत कम लोगों ने बोला है और मिलके तो बिल्कुल मुझे लग रहा है ऐसा कोई है ही नहीं जिन्होंने मिलके साफ साफ बात क्लियर की हो। इन्होंने रिप्लाई करना बंद कर दिया, इन्होंने कॉल करके बोलना ज़रूरी नहीं समझा कि एक मैच्योर इंसान की तरह कि जो भी सच्चाई है वो आपके सामने कबूल दें। जो भी हुआ है, इनके घर वाले हो सकता है बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, वो बस अपनी मनवाना चाहते हैं, वो चाहते हैं किसी भी हाल में उनकी जीत हो। वो ये चाहते ही नहीं है प्यार व्यार क्या होता है, उनको कोई इससे लेना देना नहीं है। ये हो सकता है ये अपनी अपनी चॉइस से ही आपके पर्सन की शादी कराना चाहते हो, इसलिए इन्होंने कभी ध्यान ही नहीं दिया आपके पर्सन के ऊपर, ना ही आप दोनों के रिश्ते के ऊपर। इनको बस ये था किसी भी तरीके से आपके पर्सन को आपके साथ नहीं रहने देना है, तो उसके लिए कितनी भी गहरी साजिश चलनी पड़े या फिर कितना भी बड़ा गेम खेलना पड़े, इन सभी लोगों ने मिलके खेला है। यहाँ पे कोई दो लोग नहीं दिख रहे हैं, दो से ज़्यादा लोग दिख रहे हैं जिनको आप दोनों के बारे में पता था और उन सबने मिलकर ही ये प्लान बनाया है। सवाल ये है कि क्या ये लोग कभी भी इनके लिए मानेंगे, आपके पर्सन के लिए, आप दोनों के रिश्ते के लिए? यहाँ पे मुझे आपके जो पर्सन हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इनकी तरफ से बहुत विद्रोह नहीं हुआ है ना, बिल्कुल भी नहीं। अगर ये आपके पर्सन ने बोला है ना कि मैंने बहुत कोशिश की, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। जब इनके घर वाले इनके खिलाफ खड़े हो गए तो इस पर्सन ने डर के मारे उनका फैसला मान लिया, पता है आपको। और ऐसा नहीं है कि इन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश की है, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। बस ऐसा लग रहा है कि एक बार डांटने या फटकारने की ज़रूरत थी और देखा इन्होंने जैसे ही मेजॉरिटी में बहुत सारे लोग खड़े हैं तो ये तो थर थर कांपने लगा, इनको लगा कि बस फैसला मानना ही पड़ेगा वरना फिर तो मेरा तो कहीं पे भी नहीं चलेगा। अब बस घर निकालना हो, घर निकाला होने वाला है। और उस टाइम हो सकता है, काफ़ी टाइम पहले की बात है, आपके ये पर्सन स्टेबल नहीं थे, हो सकता है फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं थे, इस वजह से इस पर्सन ने इसी में ही भलाई समझी कि फ़ैसला मान लेना चाहिए, वरना फिर ये कहाँ जाएंगे, कहाँ रहेंगे। अगर इन लोगों के ख़िलाफ़ गए तो इनका जीना मुश्किल हो जाएगा। तो इन्होंने कोई ज़्यादा विद्रोह नहीं किया, ज़्यादा कोशिश नहीं की। लेकिन मुझे ऐसा क्यों लग रहा है, लेकिन अगर ये आपके पर्सन अड़ जाते, अगर अपने फ़ैसले पे अड़े रहते ना, तो कहीं ना कहीं आप दोनों का मिलन तय था, क्योंकि इतने भी बुरे लोग नहीं हैं ये। बस ये देखना चाहते हैं कि रिश्ता किस हद तक ये सीरियस है।
हम्म, लेकिन इस पर्सन को ऐसा लगा कि अगर ये बोलेंगे, विद्रोह करेंगे तो हर कोई इनके खिलाफ हो, हो जाएगा और कुछ ना कुछ बुरा ज़रूर हो जाएगा। तो ये पर्सन इतने ज़्यादा कायर मुझे यहाँ पे नज़र आ रहे हैं कि अपना मतलब ज़िंदगी में एक बार बहुत ही मुश्किलों से मिला वाला प्यार इन्होंने छोड़ना ज़रूरी समझा, लेकिन ये दो लोगों को इकट्ठे करके समझाने में असमर्थ रहे। ये पर्सन इसी टाइप के हैं मुझे लग रहा है। अपना स्टैंड लेने में ये पर्सन बहुत ज़्यादा हिचकिचाते हैं। ये बस बोल सकते हैं, बड़ी-बड़ी बातें कर सकते हैं। ये पर्सन बहुत बार इन्होंने आपसे बहुत ज़्यादा वादे भी किए हैं, लेकिन आप दोनों में से ज़्यादा बोल्ड जो है मुझे आप ही नज़र आ रहे हैं, जो हर काम को निडरता के साथ, हर काम को बहुत ही सख्ती के साथ कर सकते हैं। आप इनफैक्ट तैयार भी थे अपने घर वालों के खिलाफ खड़े होने के लिए, लेकिन इस पर्सन की हरकतें देख के आपको भी पूरा पूरा स्पष्ट हो गया होगा कि आपने अच्छा ही किया ऐसा ना करके, क्योंकि जब बारी आई ना, ऐसी तो चीज़ें होती, किसी का भी रिश्ता एक बार में ही सफल नहीं हो जाता। ऐसी ही चीज़ें होती है, ऐसी चीज़ों से ही गुजरना होता है और इसी में ही इंसान की परीक्षा होती है। और यही छोटी-छोटी चीज़ें अगर आपने पार कर ली तो कहीं ना कहीं साबित हो जाता है आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं और आप दोनों को एक दूसरे का साथ निभाना चाहिए। लेकिन साथ निभाना तो दूर की बात है, ये इंसान भगोड़ों की तरह भाग गए और ये बिल्कुल भी चाहते नहीं थे इस रीडिंग में, मुझे ऐसा लग रहा है ये बिल्कुल भी चाहते नहीं थे कि आपको इस बारे में पता चले। ये अभी भी जब भी अगर ये आपसे मिलेंगे, क्योंकि मैं तो देख रही हूँ इनकी जो फीलिंग्स आपके लिए आज भी ज़िंदा है और उसी ही ज़्यादा उस उससे भी ज़्यादा पैशन के साथ ज़िंदा है, क्योंकि दोनों के बीच में जो आ गया ना, जो सेपरेशन आ गया, जो गैप आ गया, जो बात नहीं हो रही, तो उनका प्यार आपके लिए बहुत ज़्यादा और ज़्यादा गहरा होता जा रहा है। लेकिन ये पर्सन आज भी जब आपसे मिलेंगे, ये कोशिश कर रहे हैं कि पुरानी बातों को दोहराना ना पड़े, पुराने सवालों को अवॉइड करने की कोशिश करते हुए नज़र आ रहे हैं ये पर्सन। ये आपको अपनी फीलिंग्स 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 बताते रहेंगे, लेकिन जब जब आप, हो सकता है आप, आप गुस्से से भरे हों, आप हो सकता है आप इनसे मिलना ना चाहते हो, लेकिन ये बहुत ज़्यादा गिड़गिड़ा के आपसे रिक्वेस्ट करने वाले हैं कि नहीं मुझे मिलना है, नहीं मैं सारा कुछ ठीक करने के लिए तैयार हूँ। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये आपसे बहुत बार रिक्वेस्ट करेंगे। आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है कि अंदर से तो हाँ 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 बोलने की बहुत ज़्यादा आपको जल्दी मच रही हो, लेकिन आप बाहर से ऐसा मतलब you know बन के दिखाना चाहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, क्योंकि आपको पता है इस पर्सन को अगर आसानी से हाँ कर दिया तो इनको लगेगा कि ओहो बहुत आसान है, अपनी तरफ से ये एफर्ट्स नहीं डालेंगे। तो इसी वजह से नज़र आ रहा है कि ये आपकी जो पर्सन है ये बहुत ज़्यादा आपको इमोशनली पिघलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन इनकी पूरी कोशिश रहेगी कि पुरानी बातें ना आए। जब जब आप इनसे पुरानी बातें पूछेंगे तब तब मुझे लग रहा है ये पर्सन बचते हुए नज़र आ रहे हैं, बचते फिरते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसा क्यों लग रहा है कि आपके पर्सन के मन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ये आपको उस दिन बताएंगे, लेकिन जहाँ जहाँ फैमिली की बात आ रही है तो ये नहीं बोलेंगे ज़्यादा कुछ, क्योंकि चुप्पी इसलिए साध लेंगे या फिर किसी और बात को बीच में डाल के उस बात को काटने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये अच्छी तरीके से जानते हैं कि यहाँ पे कमज़ोर कड़ी आपके पर्सन खुद है।
अगर ये थोड़ा ज़ोर और लगा लेते तो कहीं ना कहीं बात बनती हुई नज़र आ रही थी, बनते बनते रुक गई, ऐसा लग रहा है इस सिचुएशन में। इनके घर वाले आज भी मान सकते हैं, लेकिन पूरी की पूरी कमी मुझे आपके पर्सन की तरफ से नज़र आ रही है। ये पर्सन इतने डरपोक निकले, ये सो कल्पना से दूर है, क्योंकि यही थे इस रिश्ते में जहाँ सबसे पहले मुझे लग रहा है कि आपके पर्सन ने ही आपको प्रपोज़ किया है और यहाँ पे शादी के सपने और जितने भी वादे हैं, कस्में वादे, इन्होंने ही पहले खाई है। आपके मन में तो, आप में से बहुत सारे लोगों के मन में तो था भी नहीं शादी का, लेकिन इन्होंने ही सबसे पहले आपको वादा किया, आपके दिल में उम्मीद जगाई। और जब जो वादों को निभाने की बात आई, जब असली परीक्षा आई जहाँ पे ये अपने आप को साबित कर सकते थे, ये भाग खड़े हुए। यहाँ पे आपकी फैमिली मुझे इन्वॉल्व होते हुए नहीं दिखाई दे रही है। इन्हीं की फैमिली, खुद की फैमिली से जब ये खुद ही भाग गए, खुद की फैमिली को ये कन्विंस नहीं कर पाए, क्योंकि इनको लगा कि ये करना बेकार है, क्यों अपना समय ज़ाया करना, चुपचाप मान जाओ और अपनी लाइफ को आगे बढ़ाओ शांति से, बिना किसी झंझट के। लेकिन इनको ये नहीं पता था कि सालों बाद भी इनके दिमाग में आप इस कदर छाए हुए हैं कि आपसे अलग हो पाना इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। आज भी कोई गीत सुनते वक्त या फिर आज भी आपकी तस्वीरों को देखते वक्त इनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, जो कि साफ दिख रहा है कि इनका प्यार कभी भी आपके लिए झूठा नहीं था। लेकिन लेकिन इस इंसान में बहुत सारी कमियां हैं जो अगर ये पूरी नहीं करेंगे तो मुझे नहीं लगता आप दोनों को साथ रहना चाहिए, क्योंकि जीवन में इससे भी बड़ी बड़ी और ज़्यादा परीक्षाएं आएंगी। ये तो छोटी सी बात थी, लेकिन ऑन द अदर हैंड मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है आप कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, आपने बहुत सारी चीज़ें झेली है। इस पर्सन का दिया हुआ दर्द, इस पर्सन ने जो जो आपको जितना रुलाया है उतना ही पर्सन अभी रोते हुए दिखाई दे रहे। एक तो गलत फैसला लेना, गलत लोगों के कहने पे लेना, ऊपर से अपने ही फैसले के कारण घुट घुट के मरना। ऐसा नहीं है इस इस फैसले को लेके ये पर्सन बहुत ज़्यादा खुश रहे हैं या फिर इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। जबकि ये अपने आप को बहुत बार कोसते हुए नज़र आ रहे हैं ये फैसला लेने के लिए, लेकिन इनके मन में ये चीज़ अभी तक क्लियर नहीं हुई कि इस फैसले का अब करना क्या है, अब क्या नतीजा होने वाला है, अब कैसे आपके ओर आया जाए, कैसे आपको दोबारा से पाया जाए, क्योंकि ये पर्सन बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है अपनी हरकतों पे। इसका सेकंड पार्ट हम लेके ज़रूर आएंगे। ये रीडिंग कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। एक चीज़ और, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग आपका इंतज़ार कर रही है, जल्दी से उसको देख के ज़रूर जाइएगा। इस वीडियो पे 600 प्लस लाइक्स कर दीजिए और कमेंट से इस वीडियो को भर दीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and love you all.